इस संयंत्र को बनाने में इन्हें हफ्ते भर लगेंगे। फिर यहाँ गोबर जमा किया जाएगा। महिला किसानों को इस संयंत्र से गैस मिलेगी जिस पर वे खाना पका सकेंगी। दूध बेचकर रोजी रोटी कमाने वाले इस परिवार के लिए ये बड़ा निवेश है।
I wanted because I have been using wood, firewood, charcoal, and, and the like.
मैं biogas संयंत्र चाहता था क्योंकि अब तक मैं लकड़ी का इस्तेमाल कर रहा था।
So I need biogas.
गैस से खाना पकाना आसान है।
It is easier to cook.
And how could you afford it?
I sold two cows from here, and I managed to get that money.
इसके लिए मैंने दो गायें बेच दी ताकि पैसा जमा कर सकूँ।
ऐसा बड़ा खर्च करना आसान नहीं होता। एमगिनी परिवार ने इलाके में सक्रिय गैर सरकारी संगठन से सलाह मशविरा लिया।
It's mixed with water, so uh, I, I cannot really tell you whether
अब तक नैरोबी के बाहरी इलाके में स्थित कियाम्बू काउंटी में ऐसे 800 बायोगैस संयंत्र लगाए गए हैं।
Mit den Biogasanlagen können wir CO2-Dung der Kühe nutzen, der sowieso anfällt jeden Tag hier im, im Garten der Menschen und können sauberes Biogas erzeugen und keine Rauchemissionen in der Küche heißt auch keine CO2-Emissionen und so spart jede ähm, Anlage rund 4 Tonnen CO2 pro Jahr ein.
biogas संयंत्रों के साथ गोबर का इस्तेमाल किया जा सकता है जो पर्याप्त मात्रा में है। इससे साफ biogas बनाई जा सकती है। रसोई में धुआं न हो तो कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन भी नहीं होगा। इस तरह से ये संयंत्र हर साल चार टन कार्बन डाइऑक्साइड की बचत करता है।
सबसे बड़ी समस्या धन की है। बायोगैस का सबसे छोटा संयंत्र 300 यूरो यानी करीब चौबीस हजार रुपए का है।
a lot of you know fire, a lot of uh, it comes with a lot of force. That's what I want to say.
बच्चों की स्कूल फीस चुकाने वाले परिवारों के पास इतना धन नहीं होता।
It comes with a lot of pressure. I got to be fed every day. The market is uh, huge in this country, but the problem is a lot of people are not able to afford.
इस देश में बाज़ार बहुत बड़ा है। समस्या यह है कि बहुत से लोग इस संयंत्र को खरीदने के काबिल नहीं हैं।
So uh, they don't have the money to finance it,
उन्हें एटमॉस्फियर से कुछ मदद मिल जाए तो भी उनके पास इसे खरीदने लायक पैसे नहीं हैं।
even though we get a subsidy from Atmosphere.
कियाम्बू काउंटी में बहुत से छोटे किसान रहते हैं। वे मक्के की खेती करते हैं, गायों के लिए चारा मिल जाता है, गार्डन में वे सब्जी उगाते हैं। इस तरह वे परिवार का गुजारा तो चला लेते हैं, लेकिन बायोगैस संयंत्र लगाना उनके लिए बहुत बड़ी बात है। फिलिस वाम्बोई इसके लिए धन सिर्फ इसलिए जुटा पाई क्योंकि उनके पास 600 मुर्गियां भी हैं। वो अंडे बेचकर परिवार का गुजारा करती हैं। बचाए हुए धन और थोड़ा कर्ज लेकर उन्होंने बायोगैस प्लांट खरीदा है। ये उनके गायों से मिलने वाली गोबर से चलता है। गोबर को उन्हें पानी में मिलाना पड़ता है। ये मिश्रण संयंत्र में डाला जाता है और अंत में बायोगैस पैदा होती है। ये गैस जमीन के अंदर पाइप के रास्ते से किचन तक पहुंचती है।
Nĩ tondũ wa ũrĩa tuonaga he kũndũ gwathondeketwo na haha, tũkĩona ũrĩa ĩraruga wega, tũkiuga na ithuĩ tũke twĩkĩrĩrwo, na kuma twekĩrĩrwo nĩ tũrona ũndũ ũcio biogas ĩno nĩ ĩndeithĩtie mũno mũno, nĩ tondũ tene ndahũthagĩra ngũ na makara na meko na ngona nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno.
मैंने ये संयंत्र इसलिए लगाया कि मैंने इसे अपने पड़ोसी के यहाँ देखा था। इससे खाना पकाना आसान था। इसके पहले मैं खाना पकाने के लिए लकड़ी जमा करती थी या फिर कोयला खरीदती थी, जो बहुत ही महँगा पड़ता था।
No kwa ihinda rĩrĩ ndikoragwo na thĩna wa mwaki, nĩ tondũ ona ingĩũka ndukĩirwo, ngũka na nduge na ciana cirĩe.
अब मुझे कोई दिक्कत नहीं है। जब मैं देर से घर वापस आती हूँ तो बस दस मिनट के अंदर खाना पका लेती हूँ।
Thĩinĩ wa ndagĩka ikũmi nĩngũkorwo ndugĩte Na ngaruga nyeni.
संयंत्र में बचे कचरे का इस्तेमाल गाँव के लोग खाद के तौर पर करते हैं। इससे सब्जी की खेती ज्यादा होगी, जिसे पड़ोसी देश नैरोबी में बेचकर ये छोटे किसान अतिरिक्त आमदनी कर सकते हैं।
May last And es gibt hier schon ein System, wie die, wie die Produkte abgeholt werden.
biogas संयंत्रों से निकलने वाले उत्पादों के लिए अब तक कोई बायो लेवल नहीं है जिसके तहत ऑर्गेनिक खाद बनाई जा रही हो।
Es gibt noch kein Label zum Beispiel für Produkte, die mit unserem, die mit dem äh, Kaulschlamm aus unseren Biogasanlagen, also einem organischen Dünger produziert werden.
यदि ऐसा कोई बायो लेवल हो तो बायो खाद का इस्तेमाल करने वालों के लिए बहुत फायदेमंद होगा, जब वे कह पाएँगे कि उन्होंने रासायनिक खाद या कीटनाशकों का इस्तेमाल नहीं किया है।
So ein Biosiegel gibt es nicht. Das wäre natürlich nochmal für die, für die Nutzer ein Riesenvorteil, wenn sie sagen könnten, sie haben keinen chemikalischen Dünger benutzt, sie haben keine Pestizide benutzt.
लेकिन अब तक ये स्थिति नहीं आई है और इस साल खेती की हालत भी थोड़ी खराब है। पिछले चार हफ्तों से बरसात नहीं हुई है। इस इलाके के लिए ये सामान्य नहीं है। ये लोग परेशान हैं क्योंकि तालाबों का पानी सूख गया है और इन्हें पानी खरीदना पड़ रहा है। साल 2000 से लेकर अब तक केन्या अपने 10 प्रतिशत जंगल भी खो चुका है। इस कारण यहाँ नियमित रूप से सूखा पड़ने लगा है। हालाँकि जंगल काटने पर रोक है, लेकिन कौन सुनता है? फिलिस वाम्बोई को अपनी फसल की चिंता है।
Nĩ tũrathĩna mũno tondũ nĩ kũgũra tũrathiĩ tũkagũra, na rĩngĩ ona wagũra na ngari rĩ, ũragũra ciringi ngiri ithathatũ rori ĩmwe, na nĩ hathara mũno tondũ indo ici ndũngĩhota gũcigũrĩra maĩ.
हमें पानी की काफ़ी किल्लत है। पानी खरीदना पड़ रहा है, जो कि बहुत महँगा है। सब्ज़ियाँ उगाने और जानवरों को पालने के लिए ये काफ़ी मुश्किल वक्त है।
No nĩ tũgĩetereire mwathani no eka maũndũ mega tondũ nĩ gũgũkiura.
कम से कम बायोगैस संयंत्र होने से फिलिस को थोड़ी बचत हो रही है। स्कूल से वापस लौटने पर बच्चों का खाना जल्दी से तैयार हो जाता है। चार बच्चों की मां को अभी एक साल और कर्ज चुकाना है। फिर भी फिलिस कहती हैं कि बायोगैस संयंत्र पर हुआ खर्च पिछले सालों का सबसे अहम निवेश है।